Am I live? Am I live? बच्चों फटाफट जवाब दे दो। वैष्णवी मित्तल कह रही है सर वेयर are you. समिति कह रही है कितना अच्छा लग रहा है सबसे मिलके, fantastic. So am I live? Quickly give me reply. Am I live guys? Am I live? Okay, so मैं लाइव हूं बच्चों। गुड इवनिंग, आ जाओ फटाफट ज्वाइन कर लो। Good evening, good evening, good evening guys, फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। Good evening guys, quickly join कर लो, मैं लाइव हूं। Good evening, good evening, good evening बच्चों। सो क्विकली आ जाइए, क्विकली ज्वाइन कर लीजिए, मैं लाइव हूं यहां पे और बहुत ही फैंटास्टिक आज का हमारा सेशन होने वाला है, बहुत ही फैंटास्टिक आज का हमारा डिस्कशन होने वाला है। Good evening guys. सो यार कहते हैं ना कि जो एक बहुत सक्सेसफुल इंसान होता है वो हमेशा ये चीज कहता है कि I I give credit of my success to my decisions. मैं अपनी सफलता का पूरा श्रेय अपने डिसीजंस को देता हूं। सो, कोई भी इंसान अगर सक्सेसफुल होता है तो उसके पीछे उसके डिसीजंस होते हैं। लेकिन ये बहुत कम लोगों को चीज पता है, बहुत कम लोगों को चीज पता है कि आ, दुनिया में जो अनसक्सेसफुल इंसान होते हैं, मैं फेल नहीं कहूंगा, मैं उन्हें कहूंगा अनसक्सेसफुल इंसान होते हैं, वो अनसक्सेसफुल इंसान का भी, उनका भी कुछ ऐसा ही मानना है, उनका भी कुछ ऐसा ही कहना है कि मैं अपने अनसक्सेसफुल होने का श्रेय भी पूरी तरह देता हूं अपने डिसीजंस को। सो यार आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही स्पेशल सेशन में, जहां एक बहुत ही स्पेशल टॉपिक पे मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं, एड्रेस करने वाला हूं, the rise and the fall of Kingfisher Airlines. सभी बच्चों से मेरी रहेगी दरख्वास्त, फटाफट ज्वाइन कर लो। जो बच्चे यहां पे आए वीडियो को ज्वाइन कर चुके हैं उनसे दरख्वास्त रहेगी फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों को अपडेट कर दो कि यार एक बहुत ही जबरदस्त सेशन हो रहा है, बहुत ही इंफॉर्मेटिव सेशन हो रहा है और ये मिस नहीं करना है बिल्कुल, क्योंकि बहुत मजा आने वाला है यहाँ पे, सच बता रहा हूं। It is going to be absolutely incredible, है ना। So Vaishnavi Mittal good evening, Saumya good evening, Aarush Kumar good evening, good evening all of you. बहुत मजा आने वाला है, हंड्रेड होने वाले, बहुत ही जल्दी हंड्रेड व्यूअर्स होने वाले हैं और सेंचुरी होने वाली है लाइक की बच्चों, करेक्ट। सो नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त Anshul Agrawal, करता हूं आप सभी का स्वागत हमारे आपके हम सबके YouTube channel Unacademy CA foundation pro पे। यार ये जो चैनल है ना, ये अब सिर्फ एक चैनल नहीं रहा, ये एक फैमिली बन गई है। एक फैमिली, कई बच्चों के साथ जो हम जुड़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं और दिन रात दिन रात कोशिश कर रहे हैं कि आपके आने वाले कल को आपके बीते हुए कल से हम बेहतर बना सकें। आगे बढ़ने से पहले मैं सबको एक बार थोड़ी जानकारी दे देना चाहता हूं, फटाफट बता देना चाहता हूं दोस्तों, हमारा जो प्लेटफॉर्म है Unacademy, ये एक ऐसा फैंटास्टिक प्लेटफॉर्म है जहां हम आए एजुकेशन को रेवोल्यूशनाइज करने।
यस दोस्तों, अब बच्चा बच्चा पढ़ेगा तो क्या हुआ अगर आप क्वालिटी एजुकेशन के लिए पुणे, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलोर, हैदराबाद जैसी बड़ी बड़ी सिटीज में नहीं जा सकते, बड़ी बड़ी क्लासेस की फीस नहीं पे कर सकते, बड़े बड़े क्लासेस की अटेंड करने के लिए hostel, mess, conveyance, transportation, so many other expenses you have to incur. Unacademy आप लोगों के लिए लेके आया है एक डेमोक्रेटिक तरीका पढ़ने का। यस दोस्तों, आइए आप Unacademy की वेबसाइट पे या Unacademy का ऐप डाउनलोड कीजिए और एक्सप्लोर कीजिए। आप यहां देखेंगे कितनी सारी कैटेगरीज है, UPSC, SSC, railway, defence, JEE, NEET, state PSC, NET exams, GATE, NEET PG, TET exams, management, foreign studies, और यहां पे आपको दिखेगा सीए एंड सीएस। जब आप इसको क्लिक करते हैं और आपको और सब मेन्यूज दिखेंगे, उसमें आप सेलेक्ट करते हैं CA Foundation एंड इंटरमीडिएट, तो दोस्तों आप यहां इस पेज पे आएंगे। एक डेडिकेटेड पेज है सीए का, एक डेडिकेटेड पेज है सीए का। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते हैं दोस्तों तो आप यहां देखेंगे कितने सारे टीचर्स अभी भी लाइव पढ़ा रहे हैं और ये क्लासेस बिल्कुल फ्री है, बिल्कुल फ्री। अगर आप पहली बार ये क्लासेस देख रहे हैं तो आपको सिर्फ एंटर करना होगा यहाँ पे एक Invitation Code, और Invitation Code है ANSHUL। You can see the list of top educators of India. और क्या क्या ये मैं हूं? क्या ये मैं हूं? हाँ, शायद ये मैं हूं दोस्तों। और यहां पे आप जब ये टॉप एजुकेटर्स को क्लिक करोगे तो आपको आपके Anshul sir, Nishant sir, Akhilesh sir, Pranav sir, Swati ma'am, Indresh Gandhi, oh my god, ये तो फैंटास्टिक है। Unacademy की सबसे ज्यादा पसंद की जाने वाली टीम बाहुबली टीम के पूरे के पूरे छह मेंबर्स यहां पे आपको दिख रहे हैं एक ही स्क्रीन पे as the top educators of Unacademy. दोस्तों यार ये बहुत ही फैंटास्टिक है, ये बहुत ही फैंटास्टिक है, माइंड ब्लोइंग होने वाला है, correct? Oh my god, that is next level, that is incredible. So यार ये प्लेटफॉर्म उतना ही जबरदस्त है जितने जबरदस्त आपके टीचर्स हैं। आपसे कहना चाहूंगा इतना कि अभी भी अगर आप Unacademy प्लस पे नहीं हो तो फटाफट आ जाइए बच्चों, Unacademy प्लस के सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, because Unacademy plus is not just plus, it is Unacademy must. और आप यहाँ पे आके सब्सक्रिप्शन लेके हम लोगों से डेडिकेटेड तरीके से पढ़ सकते हैं। I recommend you to go for 12 months और 24 मंथ सब्सक्रिप्शन। और सब्सक्रिप्शन लेते समय मेरा नाम एंटर कर देना, मेरा नाम जो कि मेरी पहचान है, मेरा नाम जो कि मेरा कोड है ANSHUL Anshul. और जब आप प्रेस कर देते हैं अप्लाई तो यहां पे आप देख रहे हैं प्राइसेस हो जाते हैं कम। फैंटेस्टिक है ना, माइंड ब्लोइंग। प्रियंका शर्मा कह रही है ओ आज आप इतने पास लग रहे हो, ओह क्या बात है, fantastic Priyanka, thank you so much. मुझे पता है फुल टू एफएसपी चालू हो गई है, झलक भी यहाँ पे आ गई है, फुल टू एफएसपी मास्टर्स यहाँ पे आज प्रेजेंट है। सो फैंटेस्टिक है दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही फैंटेस्टिक टॉपिक पे। मैं यहाँ पे पढ़ाने नहीं आऊं, पहले ही सबको बता रहा हूं, मैं यहाँ पे बिल्कुल आज आपको पढ़ाने नहीं आया हूं और मैं पढ़ाने के मूड में हूं भी नहीं। आज मैं यहां पे आपके सामने आया हूं एक बहुत ही बढ़िया टॉपिक लेके, एक ऐसा टॉपिक जिसपे काफी बच्चों ने मुझे मैसेजेस किए हैं कि सर ये एक्चुअली हुआ क्या।
क्या थी वो चीज? और आपको अगर सच बात बताऊं तो एज अ सीए स्टूडेंट यह आप लोगों के लिए जानना बहुत आसान है। मैं आपको पूरी चीज बताऊंगा top to end, top to bottom. बस मेरे साथ जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा और समझते रहिए। दोस्तों, ये बात है तब की जब मैं सीए कर रहा था 2009-2010। I attended a CA day function in Pune, first July जो कि सीए डे होता है, वो मैंने अटेंड किया था पुणे में, 2009 की बात है। वो फंक्शन में चीफ गेस्ट थे पुणे के पुलिस कमिश्नर, तब के पुलिस कमिश्नर जिनका नाम था मिस्टर सत्यपाल सिंह। उस, उस इवेंट में doctor Satyapal Singh, he is a doctorate, doctor Satyapal Singh ji ने कहा कि यार there are two types of crimes, एक होता है सिविल क्राइम्स और दूसरे होते हैं इकोनॉमिक क्राइम्स। सिविल क्राइम्स जो होते हैं उसका इंपैक्ट शॉर्ट टर्म होता है, किसी ने किसी को मार दिया, किसी ने किसी को किडनैप कर दिया, फिरौती मांग ली, ये सिविल क्राइम्स में आते हैं। चोरी, डकैती, रेप, ये सब सिविल क्राइम्स में आते हैं। लेकिन डॉक्टर सत्यपाल सिंह का कहना था कि जो इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं, इकोनॉमिक क्राइम्स होते हैं, उसका इफेक्ट बहुत बड़ा होता है। उसके जो झटके होते हैं वो कई सालों तक महसूस किए जाते हैं, कई कई सालों तक फील किए जाते हैं। इकोनॉमिक क्राइम्स के झटके, ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। My dear friends, ladies and gentleman, आज हम ऐसे ही एक इकोनॉमिक क्राइम की बात करने वाले हैं, क्योंकि ये इकोनॉमिक क्राइम को होने से कौन बचाएगा? आप लोग बचाएंगे, जो कि है हमारे इंडिया के future chartered accountants. 125 students watching, I want to achieve this 200 today. क्या हम 200 लाइव लर्नर्स ला सकते हैं कि नहीं? देखते हैं आज क्या हम 200 बच्चों को ला सकते हैं नहीं। फटाफट जोड़िए मैक्सिमम बच्चों को हमारे साथ, क्योंकि ये स्टोरी है बहुत ही इंटरेस्टिंग। आज तक आपने kingfisher airlines केस को इतने बारीकी से नहीं देखा होगा जितनी बारीकी से मैं आपको बताऊंगा। जैसे हर्षद मेहता की स्टोरी देखने के बाद हर एक इंसान ये सोचने पे मजबूर हो गया था, ये ये सोचने पे मजबूर हो गया था कि क्या हर्षद मेहता सही में गलत था या नहीं। ठीक उसी तरह आज मैं आपको सोचने पे मजबूर कर दूंगा कि क्या मिस्टर vijay mallya गलत थे, गलत है या गलत नहीं है। मैं ये सेशन चालू करने से पहले आज का डिस्कशन कहूंगा, मैं इसे सेशन नहीं कहूंगा, मैं इसे कहूंगा आज का डिस्कशन। मैं ये आज का डिस्कशन चालू करने से पहले आप सभी को एक डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूं कि ये जो सेशन है ये किसी एक इंसान या किसी एक परिवार को डिफेम करने के लिए नहीं बनाया गया। ये जो सेशन है ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट करने के लिए और दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को डिफेम करने के लिए नहीं बनाया गया।
ये जो सेशन है ये फैक्ट्स पे आधारित है। ये जो मैं आज आपके सामने केस स्टडी लेके आया हूं, ये case study absolutely research oriented case study है। And let me tell you, जितनी मेहनत शायद मैंने किसी टेक्निकल लेक्चर के लिए नहीं की होगी, उससे कई गुना ज्यादा मेहनत मैंने आज के अपने सेशन के लिए की है, और वो आप मेरे पीछे उड़ते हुए इस प्लेन से देख सकते हैं। Ladies and gentlemen, boys and girls, let us begin with the today's most important session, how the rise and the fall of Kingfisher. Let us start. Let's get started. ये क्या है आपके सामने? ये है kingfisher airlines के शेयर्स के prices. Yes my dear friends, आप लोग देख सकते हैं the rise and the fall की यहां पे बात हो रही है। Kingfisher एयरलाइन का शेयर्स जो कभी किसी एक समय पे आप यहां देख सकते हैं 90.90 रुपीस को टच कर चुका था, लाइफ टाइम हाई था 90.90 रुपीस, 90 90.90 रुपीस। आज वो शेयर बिल्कुल जमीन पे धूल चाट रहा है। एक ऐसा शेयर जो कहीं ऊंचाइयों पे उड़ रहा था, आज वो शेयर कहीं नहीं है, रॉक बॉटम पे है। ऐसा क्यों हुआ ये मैं आज आपको बताऊंगा, आज मैं आपको सिखाऊंगा, क्योंकि एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट आप एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने जा रहे हो दोस्तों, और as a chartered accountant you are a financial doctor, you are a financial engineer, you are a financial architect, you are a complete business solution provider. ये कुछ गलतियों से हम लोगों को सीख लेनी है कि हम हमारे देश को खोखला नहीं होने देंगे, क्योंकि ये कुछ ऐसे फ्रॉड्स होते हैं, ये कुछ ऐसे स्कैम्स होते हैं, ये कुछ ऐसा क्राइम होता है जो हमें, हमारे देश को, हमारे सिस्टम को अंदर से खोखला करता जाता है। क्योंकि जब भी जब भी कोई फ्रॉड होता है तो उसमें सबसे ज्यादा नुकसान होता है आपके मेरी तरह एक कॉमन मैन का। किसका पैसा जाता है? बैंकों का पैसा जाता है? नहीं। सरकार का पैसा जाता है? नहीं। किसी कंपनी का पैसा जाता है? नहीं। किसी इंडिविजुअल का पैसा जाता है? नहीं। पैसा जाता है एक कॉमन मैन का, हमारे जैसे टैक्स पेयर का। क्या है ये कहानी, किस तरीके से हुई कहानी? These are the different shades of the life of mister Vijay Mallya. मैं फिर से क्लियर करना चाहता हूं दोस्तों, ये सेशन किसी को डिफेम करने के लिए नहीं है, किसी को सपोर्ट करने के लिए नहीं है। बिल्कुल अनबायस्ड होके मैं फैक्ट्स आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। जो मैंने रिसर्च किया, जिस तरीके से मैंने रिसर्च किया, वो सारे रिसर्च आज यहाँ के आपके सामने प्रेजेंट होने वाले हैं बच्चों।
Different shades of Mr. Vijay Mallya, right from his you know rising phase to his current phase. Let us see ये कहां से शुरू हुआ। दोस्तों ये कहानी शुरू होती है यूबी ग्रुप से, यूनाइटेड ब्रूअरीज। ये नाम आप सभी ने सुना होगा, स्पेशली बैंगलोर जो बंदा रहता है या बैंगलोर जो जाता है तो यूनाइटेड ब्रूअरीज हर एक बंदे का एक नाम हो गया, हर एक बंदे की जुबान का एक नाम हो गया। UB towers, UB, UB group, United Breweries. आज हम जब भी आज की जनरेशन, आप लोगों की जनरेशन जब देखती है, आपको एक सिंपल चीज पता है, यूबी ग्रुप का मालिक कौन है? vijay mallya. सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। लेकिन बहुत कम लोगों को यह हकीकत पता है कि यूबी यूनाइटेड ब्रूअरीज के ओरिजिनल ओनर माल्या फैमिली नहीं थे। My dear friends, there was a person Mister Thomas Leshman, जिन्होंने 1915 में यह कंपनी बनाई थी, यूनाइटेड ब्रूअरीज। vijay mallya आपकी मेरी तरह बहुत कोई मिडिल क्लास फैमिली में बॉर्न नहीं हुए थे, but he was not even born in a very rich family either. वो एक बिजनेस फैमिली में बॉर्न हुए थे जिनके पिताजी का नाम था श्री विट्ठल माल्या। सो श्री विट्ठल माल्या जो थे उन्होंने महज महज 22 साल की उम्र में यूनाइटेड ब्रूअरीज को एक एम्प्लॉय की तरह ज्वाइन किया। तो ये एक चीज आज से आपके दिमाग में क्लियर कर लेना कि यूबी ग्रुप जो है, इवन दो आज vijay mallya या माल्या के you know आज vijay mallya या माल्यास के अंडर आता है, लेकिन ओरिजिनल ओनर्स माल्यास नहीं थे। 1915 में बनी हुई ये कंपनी को vijay mallya के फादर ने ज्वाइन किया in the age at a very very less age of 22 years as an employee. He was very hard working, he was a visionary. तो कहते हैं ना, वही जेनेटिक्स vijay mallya जी के अंदर भी आए। धीरे धीरे काम करते गए, अपना विजन लगाते गए, कंपनी में प्रमोशन मिलता गया और 1946 से 47 के दरमियान में उन्होंने धीरे धीरे इस कंपनी के शेयर्स खरीदना चालू कर दिया। सो, जो कि एक महज एम्प्लॉय थे, अब वो कंपनी के धीरे धीरे स्टेक्स लेने लगे and he started becoming share holder. सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, in the year 1948, in the year 1947 he became the first Indian director of that company. So ये कंपनी फॉरेन कंपनी थी, लेकिन इस फॉरेन कंपनी के सबसे पहले भारतीय डायरेक्टर के रूप में यहां पे मिस्टर विट्ठल माल्या चुने गए। और सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, 1948 में, in the year 1948 mister Vitthal Mallya took the position of the chairman of United Breweries. जैसा मैंने आपसे कहा, वो एक विजनरी थे, वो एक बिजनेसमैन थे और उन्होंने इस कंपनी को कई ऊंचाइयों तक पहुंचाया, नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। अपनी मेहनत और लगन के साथ उन्होंने 1952 में इस कंपनी का एक्सपेंशन प्लान किया। ये कंपनी जो कि बहुत ही कुछ प्रोडक्ट्स में डील करती थी, उसका एक्सपेंशन प्लान किया और एक्सपेंशन इस तरीके से प्लान हुआ that he entered polymer, battery, foods, pharma and so many variety of the products.
और कंपनी को एक अलग ही लेवल पे लेके गए। लेकिन, लेकिन दोस्तों, in the year 1983 there was a sudden demise of Shri Vitthal Mallya. 1983 में जब श्री विट्ठल जी माल्या चल बसे, जब श्री विट्ठल जी माल्या चल बसे, तो उनके बेटे vijay mallya की उम्र थी महज, महज 27 साल, 27 इयर्स के थे श्री vijay mallya. तो 1983 में जब मिस्टर विट्ठल माल्या की डेथ हुई तो vijay mallya जो कि सिर्फ 27 साल के थे, he was appointed as the next chairman of United Breweries. Well, ये डिसीजन अगर सोचे तो यहां पे बहुत तरीके का विरोध भी हो सकता था, क्योंकि कंपनी में vijay mallya से कई ज्यादा सीनियर लोग भी मौजूद थे जो वो कैंडिडेचर, वो पोस्ट को डिजर्व करते थे, लेकिन फिर भी यूनानिमसली मिस्टर vijay mallya को, एक 27 साल के लड़के को इतनी बड़ी कंपनी का चेयरमैन बनाया गया। मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं दोस्तों कि 1983 में जब श्री विट्ठल माल्या की डेथ हुई थी तब यूनाइटेड ब्रूअरीज का टर्नओवर मतलब सेल्स था 350 करोड़ रुपए। Can you believe 350 crore? It's a massive figure. 1983 की बात कर रहा हूं बच्चों, आज की नहीं, आज भी 350 करोड़ बहुत बड़ा फिगर होता है। आप एक बार इमेजिन करो 1983 में ये फिगर कितना बड़ा रहा होगा। सो 350 करोड़ रुपीस के टर्नओवर की कंपनी को संभाल रहा था एक 27 साल का नौजवान लड़का, लेकिन फिर भी किसी ने उसका विरोध नहीं किया क्योंकि सबको पूरा भरोसा था मिस्टर vijay mallya पे। मिस्टर vijay mallya में लोग उनके पिताजी श्री विट्ठल माल्या की झलक देखा करते थे। vijay mallya ने बड़ी मेहनत की, बड़ी मेहनत की और उस कंपनी को सिर्फ मेंटेन ही नहीं रखा, बहुत अलग ऊंचाइयों पे लेके गए। Mister Vijay Mallya was a person who was always believing in trying and experimenting lot of things. उन्होंने बहुत सारी चीजें ट्राई की। ही एंटर्ड यूबी ग्रुप को वो इंजीनियरिंग में लेके गए, न्यूज़पेपर्स में लेके गए, केमिकल्स में लेके गए, बहुत सारे सेक्टर्स में लेके गए। हर जगह उन्होंने खुद को आजमाया, खुद के स्किल्स को आजमाया, खुद की टीम को आजमाया और बहुत डाइवर्सिफिकेशन की कोशिश की। और घाट घाट का पानी पीने के बाद उनको पता चला कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा जो पैसा बनता है वो पीने में ही बनता है। यूनाइटेड ब्रूअरीज मेनली लिकर और बियर के बिजनेस में ऑक्यूपाइड थी और vijay mallya के पिताजी ने भी बहुत एक्सपेंशन का प्लान बनाया और खुद vijay mallya ने भी चेयरमैनशिप टेक ओवर करने के बाद बहुत सारे सेक्टर्स में डाइवर्सिफाइड इन्वेस्टमेंट करके एक्सपेंशन का प्लान बनाया। लेकिन दोस्तों ये सारे ट्रायल एंड एरर्स करने के बाद वो एक डिसीजन तक पहुंचे, वो एक कंक्लूजन तक पहुंचे। और कंक्लूजन क्या था? कंक्लूजन ये था कि लिकर जैसा, बियर जैसा कोई नहीं।
इस दुनिया में अगर सबसे ज्यादा पैसा कहीं बन सकता है, इस दुनिया में अगर सबसे ज्यादा कहीं पैसा बन सकता है तो वो सिर्फ लिकर में और बियर में बन सकता है। और vijay mallya जी ने अपना पूरा फोकस, अपना पूरा अटेंशन बाकी सभी सेक्टर से हटा, हटा के एक जगह पे ला के रख दिया, और वो एक जगह थी लिकर और बियर। अपना पूरा ध्यान हटा दिया, हर जगह से ध्यान हटा दिया और पूरा फोकस सिर्फ और सिर्फ एक जगह पे था, लिकर और बियर, और कहीं नहीं, और कहीं नहीं, सिर्फ ये एक चीज पे लाके रख दी। My dear friends, Mister Vijay Mallya was a hard working person, he was an ambitious person. उनके साथ में काम करने वाले लोग कहते हैं कि यार ये लड़के में कोई बात है, ये लड़का ऐसा नहीं है कि इसको परोसी हुई थाली मिल गई, 27 साल के उम्र में उन्हें you know chairmanship मिल गई तो ये बंदा उसको मजा उड़ा रहा है। नहीं, ये बंदा इस कंपनी को नई ऊंचाइयों तक लेके जाएगा। He was as visionary as Mister Vitthal Mallya. So वो जेनेटिक्स थे, फादर के बेटे में आए जहां पे वो विजनरी था, और ये बंदे ने वो करके दिखाया। दोस्तों ये बंदे ने ऐसा करके दिखाया कि मिस्टर vijay mallya ने यूनाइटेड ब्रूअरीज को एक ग्लोबल ब्रांड बना दिया। एक भारतीय ब्रांड जो, एक ब्रांड जो भारत में आया था, इंपोर्टेड ब्रांड था, लेकिन उस ब्रांड को पूरी दुनिया में पहुंचा दिया। और my dear friends, मैं आपको यहां पे डेट्स के साथ बताना चाहूंगा दोस्तों, मार्च 2005 में, मार्च 2005 में यूनाइटेड ब्रूअरीज इस दुनिया की second number, world's second largest liquor producing company बन गई। दुनिया की second number liquor producing company हमारे इंडिया की बन गई मार्च 2005 में। और मैं आपको ये बताना चाहता हूं ये जर्नी तय कैसे हुई। यार इंडिया में लिकर की एडवर्टीजमेंट्स नहीं कर सकते, वो बैन है। आप सभी को पता है ये जो प्रोडक्ट होता है, ये प्रोडक्ट ऐसा नहीं है कि आप टेलीविजन पे आके कह सकते हैं ओके दो बूंद जिंदगी के, ऐसा आप नहीं कह सकते हो। तो लिकर की एडवर्टाइजमेंट पे बैन है। तो 1983 में ये सब चेयरमैनशिप लेने के बाद बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हुए और vijay mallya जी ने जब डिसाइड कर लिया कि मैं पूरा फोकस लिकर पे और बियर पे करने वाला हूं, तो उनके दिमाग में एक, उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज ये आया कि वो अपने इस प्रोडक्ट की पब्लिसिटी कैसे करें, क्योंकि इंडिया में तो इस पे बैन है। तो आप देखिएगा, आप देखिएगा किस तरीके से उन्होंने इसका मिडवे निकाला। उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा लिकर का एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते। ध्यान से सुन लेना देवियों सज्जनों, उन्होंने क्या कहा, लिकर का एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप, लेकिन आप kingfisher ब्रांड का तो एडवर्टाइजमेंट कर सकते हो। यार दिमाग देखो बंदे का, वो बंदे ने क्या किया, kingfisher ब्रांड को अपना फोकस बनाया, एपी सेंटर बनाया, and he started promoting Kingfisher brand.
उन्होंने अपने गोवा में एक विला खरीदा और विला का नाम रख डाला किंगफिशर विला, जहां पे high class page three party post होती थी और हमेशा वो न्यूज में बना रहता था, Kingfisher villa, Kingfisher villa. उन्होंने किंगफिशर की एक आईपीएल टीम बना दी। तो हुआ क्या, ये सब पैसिव एडवर्टाइजमेंट का तरीका होता है। उनकी पार्टीज, उनकी मीटिंग्स ग्लैमरस होती थी और न्यूज आर्टिकल्स छपते थे उनके ऊपर। तो न्यूज आर्टिकल से उन्होंने खुद के लिए एक एडवर्टीजमेंट का प्लेटफॉर्म बनाते और लोग जब देखते थे किंगफिशर, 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 तो लोग इंक्वायर करते थे भाई किंगफिशर क्या बनाता है, तो किंगफिशर तो भाई बियर बनाता है, किंगफिशर तो भाई लिकर बनाता है। तो देखो सांप भी मर जाए लाठी भी नहीं टूटे, किस तरीके से फैंटास्टिकली एडवर्टाइजमेंट किया। और बंदे का विजन देखो भाई, मार्च 2005 में एक ब्रांड जो इंडिया में पनपता और वो ब्रांड पूरी दुनिया का सबसे बड़ा second largest liquor producing company बन जाती है, लिकर प्रोड्यूसिंग कंपनी बन जाती है। That was the peak of Mister Vijay Mallya. He always lived the life of a king size. वो सही कहते थे, वो सही कहते थे, जिंदगी दो पल की है, खुल के जियो, किंग साइज लाइफ जियो। माँ फरवरी 2007 में दोस्तों, फरवरी 2007 में फोर्ब्स मैगजीन ने मिस्टर vijay mallya को forty, fortieth richest Indian has, they have been announced as 40th richest Indian. और सिर्फ इतना ही नहीं, उसके बाद कई सालों तक वो इंडिया के टॉप 100 रिच पीपल की लिस्ट में, फोर्ब्स मैगजीन के लिस्ट में हमेशा कहीं ना कहीं अपीयर होते रहे। That was absolutely incredible. सिर्फ इतना ही नहीं, सदर्न कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी ने मिस्टर vijay mallya को डॉक्टरेट की degree the in business administration, because जिस तरीके से एक बंदे ने 27 साल की उम्र में एक 350 करोड़ की टर्नओवर कंपनी को टेक ओवर किया था और टेक ओवर नहीं किया, उसको ग्लोबल हाइट्स तक लेके गए, वो जो था बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का एक फैंटास्टिक नमूना था और उसके वजह से उन्हें, उन्हें वहां पे डॉक्टरेट की डिग्री दी गई। और इतना ही नहीं, फ्रा-, फ्रांस का सबसे ऊंचा सिविलियन अवार्ड भी उन्हें दिया गया। He was awarded with the highest civilian award by France. United Breweries का जो ये लिकर और बियर का बिजनेस था दोस्तों, ये किंगफिशर ग्रुप के लिए एक कैश काउ बन चुका था। आप ये टर्म्स पढ़ेंगे इंटरमीडिएट में आएंगे जब, कैश काउ, मैंने क्या वर्ड यूज किया, कैश काउ। वो किंगफिशर ग्रुप का एक एसबीयू बन चुका था। एसबीयू का मतलब होता है strategic business units, strategic business units. ये एक ऐसा बिजनेस यूनिट बन गया था जो इतना पैसा जनरेट कर रहा था, इतना पैसा जनरेट कर रहा था कि अब vijay mallya जी ने सोचा कि अब कुछ और करना चाहिए। जैसा मैंने कहा, वो हमेशा एक ग्लैमरस लाइफ जीते थे, बहुत न्यूज़ में रहते थे, चर्चा में रहते थे, अपने लाइफस्टाइल के लिए गाड़ियों का शौक था, बाकी शौक थे, ये सारे शौक उन्होंने पूरे किए, पैलेसेस में रहते थे।
पैलेसेस में रहते थे एंड बॉलीवुड स्टार्स हमेशा उनके आसपास होते थे। दोस्तों अब यहाँ पे कहानी में होता है थोड़ा ट्विस्ट। अब यहाँ पे कहानी में होता है ट्विस्ट। दो हज़ार पाँच में, दो हज़ार पाँच में vijay mallya जी के बेटे मिस्टर सिद्धार्थ माल्या का एटीन्थ बर्थडे था। ध्यान से सुनिएगा, मिस्टर सिद्धार्थ माल्या का एटीन्थ बर्थडे था और सिद्धार्थ माल्या के एटीन्थ बर्थडे पे मिस्टर vijay mallya ने अपने पापा ने अपने बेटे को दिया एक गिफ्ट, और गिफ्ट ये दिया that he have launched, he have launched Kingfisher Airlines. एक एयरलाइंस लॉन्च कर डाली अपने बेटे के नाम पे, kingfisher airlines. दोस्तों let me tell you a sneak, let me give you a sneak peek into airlines और aviation industry in India. Aviation industry जो है स्पेशली इंडिया में, या अगर मैं ग्लोबली भी बात करूं, ये एक ऐसी इंडस्ट्री है दोस्तों जो कि कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री होती है, जहां पे बहुत ज्यादा पैसों की जरूरत होती है। My dear friends, two hundred viewers हम क्रॉस कर चुके हैं, फैंटास्टिक, that's incredible. लेकिन लाइक करने में कंजूसी कर रहे हो बच्चों। टू हंड्रेड टेन व्यूअर्स हमारे हो चुके हैं और हंड्रेड सिक्सटी वन लाइक है। फटाफट वीडियो को लाइक करते चलो, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि कहानी बहुत इंपॉर्टेंट मोड़ पे जा रही है, kingfisher airlines की तरफ मुड़ चुकी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फैंटास्टिक my dear friends. बात तब की है दोस्तों दो हज़ार पांच की, सिद्धार्थ माल्या के एटीन्थ बर्थडे पे kingfisher airlines लॉन्च की गई। एविएशन इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री जो कि कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री है, जहां पे बहुत ज्यादा पैसों की जरूरत होती है। और, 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 और उस समय का फैक्ट और आज का भी फैक्ट अगर मैं आपसे बताऊं तो फैक्ट ऑफ the day है कि बहुत कम कंपनीज उसमें प्रॉफिट बनाती है। प्रॉफिट तो बहुत दूर की बात है, there are hardly any companies जो इवन ब्रेक इवन कर पाती, जो शायद ही ब्रेक इवन कर पाती है। ये फैक्ट ऑफ द डे है। लेकिन इन सभी के बावजूद मिस्टर vijay mallya ने kingfisher airlines को लॉन्च किया और अपने पूरे स्टाफ को, अपने पूरे एम्प्लॉयज को एक चीज दिमाग में उनके फिट करवा दी, और वो चीज थी अतिथि देव भव। मेहमान से बड़ा कोई नहीं होता है, मेहमान हमारा भगवान होता है, उससे बड़ा कोई नहीं होता है, अतिथि देव भव। ये चीज उनके दिमाग में फिक्स करा दी। मिस्टर vijay mallya ने एयरलाइंस इंडस्ट्री को पूरा बदल के रख दिया। मिस्टर vijay mallya ने kingfisher airlines की ऐसी गुडविल बनाई दोस्तों कि कोई सोच नहीं सकता था। विद इन टू इयर्स दोस्तों, महज दो सालों के अंदर Kingfisher Airlines was having twenty five percent market share. इसका मतलब है हर चौथा पैसेंजर kingfisher airlines में उड़ना पसंद करता था। kingfisher airlines इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी एयरलाइंस बन गई महज दो सालों में, महज दो सालों में। क्योंकि kingfisher airlines वो सारी सुविधाएं, वो सारी फैसिलिटीज देती थी जो कोई और एयरलाइंस जिसके बारे में सोच भी नहीं सकता था। दोस्तों ये वो समय था जब स्पाइस जेट नहीं था, जब इंडिगो नहीं था, जब गो एयर नहीं था। ये वो समय था जब मार्केट में कुछ ही लोग थे। एयर इंडिया जो कि सरकारी कंपनी है वो सबसे लीडिंग था, उसके बाद में किंगफिशर, जेट एयरवेज, ये कुछ ही लीडर्स मार्केट में हुआ करते थे। और जैसा मैंने कहा Each and every company was struggling even to break even. उस समय कोई भी कंपनी ब्रेक इवन नहीं कर पा रही थी और फैसिलिटी के बारे में तो सोच ही नहीं रही थी, लेकिन kingfisher airlines ने करके दिखाया। Kingfisher airlines ने कस्टमर्स को जो सर्विस प्रोवाइड की, जो अपने स्टाफ के दिमाग में चीज ड्रिल कर दी, बिल्कुल ड्रिल कर दी, पता है क्या कि only kings can fly with Kingfisher. ये मार्केट में चर्चा हो गई क्योंकि kingfisher airlines की टिकट के प्राइसेस बहुत ज्यादा थे। Kingfisher airlines की टिकट के प्राइसेस ऐसे नहीं थे कि हर कोई बंदा अफोर्ड कर सके। स्काई रॉकेटिंग हाई प्राइसेस के बावजूद भी लोग kingfisher airlines से उड़ना पसंद करते थे because of its hospitality, because of its facility. लेकिन कहते हैं ना, बुरा समय किसी को नहीं छोड़ता है, और वो बुरा समय किसी के भी, किसी के भी रूप में, किसी के भी नाम में, कहीं पे भी आ सकता है, कहीं पे भी आ सकता है। मैंने ये सेशन की शुरुआत की तब आपसे कहा था कि एक सक्सेसफुल इंसान कहता है कि I am successful because of my decisions, और एक अनसक्सेसफुल इंसान भी यही चीज कहता है, I am unsuccessful because of my decisions. 2005 में लॉन्च हुई kingfisher airlines आज इंडिया की दूसरी सबसे बड़ी एयरलाइंस बन चुकी थी। 2007 में 25% मार्केट शेयर के साथ। लॉसेज में थी, प्रॉफिट में नहीं थी, लॉसेज में ही थी, बट ग्रोथ दिख रही थी कि अगर वो इसी तरीके से ग्रो करती रहती थी तो और अगले 3-4 साल में वो जरूर ब्रेक इवन कर लेती थी। और एक पॉइंट आता था, एक पॉइंट आता था जब, जब दोस्तों वो प्रॉफिट मेकिंग बन सकती थी। लेकिन हमारे vijay mallya कुछ और चाहते थे। vijay mallya जी चाहते थे इंटरनेशनल ऑपरेशंस, अपनी फ्लाइट को इंटरनेशनली ले जाना। यहां पे मैं आप लोगों के साथ एक रूल शेयर करना चाहूंगा जो कि इंडियन एविएशन इंडस्ट्री में फॉलो किया जाता है। रूल होता है द प्रिंसिपल ऑफ 520। समझिएगा, द प्रिंसिपल ऑफ 520 टेक्निकल है बट एविएशन इंडस्ट्री से जुड़ा है और अपने व्यूअर्स को बताना चाहूंगा, इसलिए मैं आपको यहां बता रहा हूं। Director general of civil aviation DGCA ने इंडिया में रूल्स बना रखे हैं एविएशन इंडस्ट्री के लिए कि कोई भी एयरलाइंस, कोई भी एयरलाइंस अगर इंटरनेशनल फ्लाइट्स उड़ाना चाहती है तो उसको 520 का रूल फॉलो करना होगा। 520 का रूल कहता है, 520 का रूल कहता है कि आपको कम से कम 5 साल, आपको कम से कम 5 साल डोमेस्टिक ऑपरेशंस करना है। आपको कम से कम 5 साल डोमेस्टिक ऑपरेशंस करना है और आपके पास कम से कम 20 एयरक्राफ्ट की फ्लीट होनी चाहिए। मतलब you must have 20 aircrafts in your fleet. अगर ये दोनों कंडीशंस अचीव होती है तो आपको इंटरनेशनल फ्लाई करने का लाइसेंस मिलेगा।
बट क्योंकि vijay mallya की एयरलाइंस कंपनी kingfisher एयरवेज तो अभी महज दो साल पुरानी थी, तो ये पांच साल का रूल कहीं ना कहीं उनके इंटरनेशनल फ्लाइट के सपने में बॉटलनेक बन गया। और यहां पे होती है शुरुआत एक गलत डिसीजन की। उनके मन में ये चाह थी, अब मैं चाह का शब्द का इस्तेमाल नहीं करूंगा, मैं यहां पे शब्द का इस्तेमाल करूंगा, उनके मन में एक जिद थी, एक जुनून था कि मुझे kingfisher एयरवेज को इंटरनेशनल ले जाना है। तो पांच साल तो मैं रुक नहीं सकता, तो मैं करूं क्या? 230 viewers are watching us. Fantastic, my dear friends. That's incredible number. Thank you all of you for such a wonderful response. I, I'm, I'm sure you're enjoying this session, है ना? I'm sure you're enjoying this session. Vijay Mallya ने किया यूं कि उन्होंने उस समय एक दूसरी एयरलाइन कंपनी थी जिसका नाम था बच्चों एयर डेकन, जो कि एक पुरानी कंपनी थी, उसको खरीद लिया। ये थी उनके लाइफ की पहली सबसे बड़ी भूल, गलती। अपनी सिर्फ ये फितूर, अपनी सिर्फ ये पैशन, ऑब्सेशन को पूरा करने के लिए कि मैं विदेश फ्लाई करना चाहता हूं, vijay mallya ने एक पुरानी कंपनी एयर डेकन जिसके पास इंटरनेशनल फ्लाई करने का लाइसेंस था उसको खरीद लिया। लेकिन दोस्तों आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूं कि एयर डेकन जो कंपनी थी, ये कंपनी मार्केट में फेमस थी as a low cost carrier, as a low cost carrier. Air Deccan की भी अपनी एक कहानी है जो मैं अलग किसी वीडियो में आपको किसी दिन बताऊंगा, लेकिन अभी के लिए मैं आपको इतना बता देना चाहता हूं कि there was a person captain Gopinath, वो उन्होंने एक सपना देखा कि यार एक दिन मैं फ्लाइंग सबके लिए पॉसिबल बना दूंगा, flying should be possible for everyone. तो उन्होंने ये low cost carrier Air Deccan की स्थापना की थी। He was the one to make this company Air Deccan, और एयर डेकन उन्होंने सेल कर दिया मिस्टर vijay mallya को। तो ये vijay mallya की सबसे बड़ी गलती हुई। यहां से आप स्टोरी में खुद देखेंगे कि किस तरीके से उनकी लाइफ टर्न अराउंड हुई। एयर डेकन टेक ओवर करने के बाद मिस्टर vijay mallya ने kingfisher airlines का ही एक दूसरा ब्रांड लॉन्च कर दिया। Yes my dear friends, ladies and gentlemen, Air Deccan के बाद kingfisher airlines का एक दूसरा ब्रांड लॉन्च हो गया और अब vijay mallya के पास दो ब्रांड्स थे, एक था kingfisher एयरवेज और दूसरा ब्रांड था Kingfisher Red. Kingfisher Red. तो kingfisher रेड मतलब kingfisher ग्रुप की ये एक इकोनॉमिकल फ्लाइट होती थी, इकोनॉमिकल फ्लाइट होती थी। और kingfisher एयरवेज जो थी ये बिल्कुल किंग वाली फ्लाइट होती थी। तो अगर आपको सस्ती टिकट चाहिए तो kingfisher रेड में जाइए, अगर आप किंग की तरह उड़ना चाहते हैं तो आप kingfisher एयरवेज में जाइए। दोस्तों Mister vijay mallya ने अपने स्टाफ को फिर से इंस्ट्रक्शन दिया कि किंगफिशर रेड में भी हमें वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी देनी है हमारे कस्टमर्स को। किंगफिशर रेड की टिकट किंगफिशर से बहुत कम हुआ करती थी। तो हुआ ये कि धीरे धीरे जितने भी पैसेंजर्स थे वो किंगफिशर एयरवेज की जगह किंगफिशर रेड में शिफ्ट होने लगे, क्योंकि सबने ये कहा कि जब हमें ऑलमोस्ट वैसी ही फैसिलिटी कि जैसी कि किंगफिशर में फैसिलिटी मिलती है, ऑलमोस्ट वैसी ही फैसिलिटी अगर हमें किंगफिशर रेड में मिल रही है, so why to pay more money, क्यों हम ज्यादा पैसा दें, क्यों ना हम किंगफिशर रेड में जाए। और यहां पे उन्होंने देखा कि उनको मिला रेवेन्यू हिट्स, उनको मिला रेवेन्यू हिट, क्योंकि कंपनी का रेवेन्यू ड्रॉप होने लगा, क्योंकि जो महंगी टिकट्स बिक रही थी किंगफिशर की वो अब लोग सारे कस्टमर्स पैसेंजर्स आने लगे, सस्ती टिकट खरीद के किंगफिशर रेड में फ्लाई करने लगे। धीरे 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 देख के किंगफिशर vijay mallya ने एक और डिसीजन लिया, vijay mallya ने एक और डिसीजन लिया कि किंगफिशर रेड के टिकट की प्राइसेस बढ़ा दो, किंगफिशर रेड के टिकट की प्राइसेस इंक्रीज कर दो, बढ़ा दो। और जब किंगफिशर रेड की प्राइसेस बढ़ने लगी तो दोस्तों ये जितने भी फ्लायर्स थे they shift to shifted to other airlines, वो धीरे धीरे करके दूसरी एयरलाइंस में शिफ्ट हो गए, क्योंकि तब तक मार्केट के डायनेमिक्स चेंज हो गए थे। और यहां पे फिर से vijay mallya को मिला रेवेन्यू हिट। जैसा मैंने आपसे कहा था, ऑलरेडी कंपनी कोई प्रॉफिट प्रॉफिट मेकिंग कंपनी नहीं थी, कंपनी पे काफी कर्ज चढ़ चुका था। उसके बाद जब एयर डेक्कन को खरीदा तो उसके लिए जो लोन लिया उससे उनका और कर्ज बढ़ता गया, और ये सब कर्ज कंपनी इस उम्मीद में थी कि ये सब कर्ज एक दिन उतर जाएगा अगर हमारी सेल्स इस तरीके से होती रही, अगर हमारा रेवेन्यू इस तरीके से होता गया। लेकिन दोस्तों ये पूरा रेवेन्यू हिट हो गया, क्योंकि पहले किंगफिशर से लोग ट्रांसफर हो गए रेड में और फिर रेड को छोड़ के लोग ट्रांसफर हो गए अदर एयरलाइंस में। किंगफिशर का रेवेन्यू कम होता गया, किंगफिशर का रेवेन्यू कम होता गया। दोस्तों ये बात है 2008 की, ये बात है 2008 की my dear friends. Up to 2008 Kingfisher Airlines was suffering blow from multiple sections of the society. अगर मैं यहां पे बात करता हूं साल 2008 की, तो साल 2008 एक ऐसा साल था दोस्तों जहां पे क्रूड ऑयल के जो प्राइसेस थे वो बिल्कुल पीक पे थे। क्रूड ऑयल के प्राइसेस बिल्कुल पीक पे थे। 140 डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से उस समय क्रूड ऑयल के प्राइसेस जा रहे थे। तो आपके फ्यूल प्राइसेस बढ़ गए तो आपके एक्सपेंसेस बढ़ गए। Let me tell you, aviation industry में फ्यूल प्राइसेस सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। दूसरा, आपकी जो रुपी की वैल्यू थी, इंडियन रुपी की वैल्यू जो थी वो पूरी तरह नीचे गिरती जा रही थी। और तीसरा, there was a massive ग्लोबल रिसेशन, पूरी दुनिया मंदी के दौर से गुजर रही थी। दोस्तों शायद आपने सुना होगा the global recession of the year 2008। पूरी दुनिया, पूरी दुनिया मंदी के दौर से गुजर रही थी। The global recession of the year 2008। कहते हैं ना, जब समय सही नहीं होता है तो कुछ भी सही नहीं होता है। 2008 में रेवेन्यू कम, एक्सपेंसेस बढ़ रहे हैं क्योंकि क्रूड ऑयल के प्राइसेस बढ़ गए, डीवैल्यूएशन ऑफ मनी हो गया, रिसेशन हो रहा है। vijay mallya को हर जगह से झटके मिलने लगे, vijay mallya को हर जगह से झटके मिलने लगे। माना यार डिसीजन गलत हुआ है, बट समय इतना बुरा नहीं होना चाहिए था, ऐसा मुझे फील होता है, ऐसा मुझे फील होता है। धीरे धीरे करके, धीरे धीरे करके ड्यूज बढ़ने लगे, आउटस्टैंडिंग सैलरीज होने लगी, पेट्रोल प्राइसेस के ड्यूज बढ़ने लगे और फिर एयरपोर्ट लैंडिंग चार्जेस आउटस्टैंडिंग रहने लगे। साउथ इंडिया के दो सबसे बड़े एयरपोर्ट हैदराबाद और बैंगलोर एयरपोर्ट ने vijay mallya की कंपनी kingfisher airlines के लिए एक रूल बना दिया था कि जब तक आप लैंडिंग चार्जेस नहीं भरोगे हम आपके प्लेन को लैंड नहीं होने देंगे। वैसे जनरली होता है ये, बाकी सभी एयरलाइंस के लिए रूल ये होता है कि जो भी एयरलाइंस लैंड होती है उनका बिल बनता है, इनवॉइस बनता है, at the end of the month वो इनवॉइस एयरपोर्ट जो है रिस्पेक्टिव एयरलाइन को इशू करती है और वो रिस्पेक्टिव एयरलाइंस वो ड्यूज को सेटल करती है। Same thing happens in case of fuels, चाहे वो हिंदुस्तान पेट्रोलियम हो, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हो, भारत पेट्रोलियम हो, ये सभी लोग एयरलाइंस को फ्यूल प्रोवाइड करते हैं, उसका पूरा रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता है और मंथ ऑन मंथ बेसिस पे इन बिल्स का सेटलमेंट होता है। लेकिन vijay mallya की कंपनी kingfisher airlines ने इन सभी लोगों का सेटलमेंट नहीं किया था, सबके ड्यूज बढ़ने लगे थे। और दोस्तों फाइनली दिसंबर 2012 में, दिसंबर 2012 में kingfisher airlines का लाइसेंस ऑफिशियली कैंसिल कर दिया गया, ऑफिशियली कैंसिल कर दिया गया। Rise and fall of Kingfisher Airlines. Vijay Mallya ने बड़ी मेहनत की। vijay mallya ने एक फॉरेन इन्वेस्टर को अप्रोच किया जिसका नाम था एतिहाद एयरवेज, यूएई का एयरलाइंस है एतिहाद एयरवेज, और उनको अप्रोच किया और उनसे कहा कि आप हमारी कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए, आप हमारी कंपनी में निवेश कीजिए, हमें पैसों की जरूरत है और आप देखिए हमारी कंपनी में पोटेंशियल है, आप देखिए कि इंडिया का एविएशन इंडस्ट्री क्लिक करेगा क्योंकि जबरदस्त डिमांड है यहां पे, जबरदस्त तरीके से ग्रोथ हो रही है यहां पे, आप इन्वेस्ट कीजिए। लेकिन दोस्तों कहते हैं ना, जब समय बुरा आता है तो कुछ भी आपके फेवर में नहीं होता है। ये वो समय था जब हमारी एविएशन इंडस्ट्री में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बिल्कुल अलाउड नहीं थी, और क्योंकि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट अलाउड नहीं थी तो Etihad Airways, Etihad Airways Kingfisher Airways में इन्वेस्ट नहीं कर सका। vijay mallya ने मीटिंग्स की बैंक के साथ, There was a consortium of bank, group of bank जिसने vijay mallya को लोन दिया था। और अब ये वो समय आ चुका था दोस्तों जहां पे vijay mallya का टोटल प्रिंसिपल लोन आउटस्टैंडिंग हो गया था 6600 करोड़, और अगर मैं उसमें इंटरेस्ट ऐड कर देता हूं तो ये ड्यूज हो गए थे more than 9,000 crores. Can you believe it? No, you can't believe it. You have to believe it. Let me write down that figure for you. 9,000. How many zeros in crores? There are how many zeros in crores? 7 0 1 2 3 4 5 6 7. 9,000 crores के ड्यूज हैं मिस्टर vijay mallya के। vijay mallya ने सभी बैंक्स के साथ मीटिंग की, सभी बैंक्स के साथ मीटिंग की और उनसे कहा, उनसे कहा कि ये 9,000 करोड़ में से 6,600 करोड़ जो है ये मेरा प्रिंसिपल अमाउंट आउटस्टैंडिंग है, मुद्दल पैसा है जो मुझे आपको देना है, मैं ये आपको अभी के अभी देने को तैयार हूं, आप मुझे मोहलत दो, आप मुझे छूट दो ब्याज की। बैंकें नहीं मानी। मैं आपके सामने लिस्ट भी लेके आया हूं, ऑनलाइन रिसोर्स से सोर्स से मैं आपके सामने लिस्ट भी लेके आया हूं कि vijay mallya को किस किस बैंक को कितना कितना पैसा देना था। ये पूरी समरी आपके सामने है, आप देख सकते हो। सबसे ज्यादा रिस्क एक्सपोजर था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का 1600 करोड़ रुपए का। vijay mallya ने एसबीआई के साथ मीटिंग की, आईडीबीआई के साथ मीटिंग की, पीएनबी के साथ मीटिंग की, सबके साथ मीटिंग की और सबको समझाया, सबको समझाया कि लगभग लगभग 6600 करोड़ रुपए जो मेरा प्रिंसिपल अमाउंट बाकी है वो मैं आपको देने को तैयार हूं, अभी के अभी मैं आपको वो पे करने को तैयार हूं। कंडीशन ये है कि आप मेरे लोन का रिस्ट्रक्चरिंग कर दीजिए, आप मुझे कुछ पैसा माफ कर दीजिए। सिर्फ ऐसा ही नहीं, vijay mallya ने हर कोशिश की kingfisher airlines को बचाने के लिए। खुद की पर्सनल गारंटी पे 1500 करोड़ का भी लोन लिया था, जो ये लिस्ट में आपको दिख रहा है, खुद की पर्सनल गारंटी पे, जो भी वो रिपे नहीं कर पाए। Banks were behind vijay mallya और vijay mallya ने ये चीज कह दी थी कि यार देखो, मैं चाहता हूं ये कंपनी चले, मैं चाहता हूं कि सब कुछ सही हो, लेकिन मुझे इसमें आप लोगों के सपोर्ट की जरूरत पड़ेगी। और आप लोगों का सपोर्ट मुझे कैसे मिलेगा? आप लोगों का सपोर्ट मुझे ऐसे ही मिलेगा कि आप मेरे लोन को रिस्ट्रक्चरिंग कर दीजिए। लेकिन बैंक्स ने कर दिया मना, बैंक्स ने कर दिया मना। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टर तैयार था लेकिन सरकार ने कर दिया मना। बैंक को पैसा देने के लिए तैयार थे लेकिन बैंक ने कर दिया मना। और दोस्तों फाइनली, फाइनली मार्च 2016 में, मार्च 2016 में vijay mallya has left India for London, New Britain, Great Britain. Vijay Mallya India से चले गए और वो लंदन चले गए और आज वो 9000 करोड़ रुपए के आउटस्टैंडिंग ड्यूज के केस में वहां पे कोर्ट में केस लड़ रहे हैं।
The rise and the fall of Kingfisher Airlines. अब मैं आपको इसके आगे की स्टोरी बताऊंगा तो आप हंस पड़ोगे। किसी इंसान के साथ क्या हो सकता है। मैं फिर से कह रहा हूं, मैं किसी को सही नहीं कह रहा हूं, मैं किसी को गलत नहीं कह रहा हूं, मैं यहां जजमेंटल नहीं कर रहा हूं, मैं यहां आपके सामने फैक्ट्स रख रहा हूं। दोस्तों, जब vijay mallya ने हमारे सरकार को अप्रोच किया कि एतिहाद एयरवेज kingfisher में इन्वेस्ट करना चाहता है, सरकार ने मना कर दिया कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हमें अलाउ नहीं करता है। लेकिन उसके दो साल बाद गवर्नमेंट ने एविएशन इंडस्ट्री में एफडीआई अलाउ कर दिया। दिसंबर 2012 में kingfisher airlines का लाइसेंस कैंसिल हुआ और उसके दो साल बाद या एक ही साल बाद सरकार ने एविएशन इंडस्ट्री में एफडीआई अलाउ किया और उसका सीधा सीधा बेनिफिट हुआ जेट एयरवेज को, क्योंकि एतिहाद जो कि ऑलरेडी इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहता है, एतिहाद ने ये पूरा के पूरा पैसा, पूरा के पूरा पैसा कहाँ इन्वेस्ट कर डाला? जेट एयरवेज में कर डाला, जब तक kingfisher का पत्ता साफ हो चुका था। कहते हैं ना, करता कोई है भरता कोई है, मेहनत कोई करता है फल कोई और पाता है, मेहनत कोई करता है फल कोई और पाता है। समझ में नहीं आ रही थी चीजें किस तरीके से आगे बढ़ रही थी। आज भी मिस्टर vijay mallya फरार नहीं है, please understand, mister vijay mallya फरार नहीं है। मिस्टर vijay mallya कहाँ रहते हैं इसका ठिकाना सबको पता है, इंक्लूडिंग हमारी भारत की सरकार। मिस्टर vijay mallya कोर्ट में अभी भी केस लड़ रहे हैं। There is a case going on in the London court between the government of India and Mr. Vijay Mallya, where the government of India is officially asking for extradition of fugitive businessman Mr. Vijay Mallya. And Mr. Vijay Mallya is defending on his part. Mr. Vijay Mallya का कहना है, उनके एलिगेशंस हैं कि उन्हें दो लोगों ने धोखा दिया है, एक बैंक्स ने और दूसरा भारत की सरकार ने। मिस्टर vijay mallya का कहना है कि अगर इन दोनों लोगों ने उन्हें सपोर्ट किया होता था, अगर उन दोनों ने उन्हें सपोर्ट किया होता था तो शायद वो फ्लोट कर जाते थे, शायद कुछ लोगों का भला हो जाता था, शायद kingfisher एयरवेज बच जाता था और शायद इतना बड़ा इकोनॉमिक्स ऑफेंस नहीं होता था। अगर आप स्टोरी के एक ही पार्ट को सुनोगे तो आप हमेशा कहोगे कि vijay mallya गलत है, लेकिन आज मैं फिर से कह रहा हूं, मैं किसी एक पार्टी को, मैं किसी भी एक पार्टी को, मैं किसी भी एक पार्टी को सही नहीं कह रहा हूं और किसी भी एक पार्टी को गलत नहीं कह रहा हूं, मैं आपके सामने फैक्ट्स रख रहा हूं। कहते हैं ना, समय बड़ा बलवान होता है दोस्तों, ये इस, इस रियल लाइफ स्टोरी से, ये केस स्टडी से क्लियर हो जाता है, बिल्कुल क्लियर हो जाता है। समय बड़ा बलवान होता है। आप सभी ने हर्षद मेहता की वेब सीरीज देखी है, आपने भी उसमें देखा है कि यार वो बंदा जब पीक पे था ना, लोग उसके पीछे पड़ गए थे। What are the common things in Harshad Mehta and Vijay Mallya? Let us understand. What are the life lessons? तो मैं आज आपके लिए लेके आया हूं यहाँ पे तीन लाइफ लेसन, समझिएगा, ये मैंने खुद बनाए आप लोगों के लिए, अपने बच्चों के लिए, क्योंकि मैं फिर से कहना चाह रहा हूं आप लोग बनने जा रहे हो फ्यूचर चार्टर्ड अकाउंटेंट्स। और दोस्तों सीए बनो नहीं बनो, पहले बनो ज्यादा बनो, उन सबसे ज्यादा, उन सबसे ज्यादा, उन सबसे ज्यादा एक अच्छा इंसान बनना है आपको।
एक चीज हमेशा ध्यान रखना, इंसान बुरा नहीं होता है, बुरी परिस्थितियां होती है। और जब परिस्थिति बुरी होती है ना, तो अच्छे से अच्छा इंसान भी बुरा बन जाता है, अच्छे से अच्छा इंसान भी बुरा बन जाता है। पॉइंट यहाँ पे बहुत सिंपल है। एक इंसान जिसने अपनी लाइफ में एक पीक देखा है, जब उसकी लाइफ में एक दो गलत डिसीजन की वजह से फॉल आया तो हुआ क्या, वो लोगों के पास गया मदद मांगने के लिए, किसी ने उसकी मदद नहीं की, किसी ने उसकी मदद नहीं की। ये सोचने वाली बात है। क्या होता था अगर उस समय बैंक्स का ग्रुप कहता था कि आप हमें 6,600 करोड़ अभी दे दो, बाकी का पैसा आप बाद में दे देता था, तो शायद क्या होता था, ये आप लोगों को सोचना है। क्या हो सकता था अगर बैंक्स, अगर गवर्नमेंट उस समय एफडीआई अलाउ करती थी, जो डिसीजन उन्होंने एक साल बाद लिया था वो डिसीजन पहले लेती थी, तो क्या होता था, ये आप लोगों को सोचना है। और क्या हो रहा है ये सोचने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये हमारे सामने है। Three life lessons from my side for you guys. It's, it's good to be ambitious, but it's equally important to be calculative. Ambitious होना बहुत अच्छी बात है, मैं खुद हूं, आपको भी होना चाहिए। मैं फिर से कह रहा हूं, अरे भाई अगर, अगर आपके पास सपने नहीं है देखने को तो आपके जीने का कोई मकसद नहीं है। सपने देखोगे तो उसको पूरा करने के लिए भाग दौड़ करोगे, मेहनत करोगे, समझ में आ रहा है। सपने देखोगे तो आप आगे बढ़ोगे, समझ में आ रहा है। देखो आज मैं बच्चों के कमेंट्स पढ़ रहा हूं, बहुत ही फैंटेस्टिक है। मैंने आपके सामने प्रॉपर स्टोरी रखी, मैं फिर से कह रहा हूं, सपने देखोगे तो, तो उसके लिए दिन रात मेहनत करोगे। हाथों में लकीरें होती है लेकिन उन लकीरों को मोड़ा जा सकता है। It's good to be ambitious but you have to be calculative. Vijay Mallya की गलती, पहली गलती क्या हुई, वो ओवर एम्बिशियस हो गए और उन्होंने कैलकुलेशन नहीं किया। एविएशन इंडस्ट्री में घुसना उनकी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती हो गई। काश वो एविएशन इंडस्ट्री में नहीं घुसे होते तो शायद आज vijay mallya ऑल टुगेदर एक अलग लेवल पे होते थे। The second thing what I would like to explain you, it's all about making decisions, but it's important to ascertain probability. आज मैं जो कुछ भी हूं अपने डिसीजंस के बदौलत हूं, आप जो कुछ भी हैं अपने डिसीजंस के बदौलत है। कोई भी इस इंसान में, कोई भी इस दुनिया में जो भी इंसान है, वो इंसान जो कुछ भी अपने डिसीजंस के बदौलत है। अरे इंडियन क्रिकेट टीम का कैप्टन वहां ग्राउंड पे पचास हजार एक लाख लोगों के बीच में खड़ा होके क्या करता है, डिसीजन लेता है, क्योंकि ये गलत डिसीजन मैच को पलट सकता है। जहां पे स्पिन करवाना चाहिए वहां फास्ट करवाते हैं, फास्ट कराना चाहिए स्पिन कराते हैं। ये डिसीजंस हमें बनाते हैं, डिसीजंस हमें तोड़ते हैं। लेकिन जब भी आप कोई डिसीजन लेते हैं आपको प्रोबेबिलिटी का ध्यान रखना चाहिए कि इसकी क्या प्रोबेबिलिटी हो सकती है। That's the most important thing. You have to ascertain that probability. That is the second, second learning lesson I would like to give you. And the third learning lesson which I would like to give you from this story is, when in brass you feel safe, But it's when it starts fuming, when it starts fuming, it burns badly. Vijay Mallya was in the brass. Brass का मतलब है top level. He was a Rajya Sabha member. He was an owner of Formula One team. He was an owner of IPL team. He was always amongst, you know, the Bollywood celebrities. Kingfisher calendar, Kingfisher villa, Kingfisher malls, ये वो, he was on the top of the world. He was in the brass. बड़े बड़े नेताओं के साथ उठना बैठना था। तो जब आप ऐसे कम्युनिटी में होते हो आप बड़े सेफ महसूस करते हो। लेकिन एक चीज समझ लेना, जब ये ब्रास तपता है ना तो ये आपको तपाता नहीं है, आपको जला के खाक कर देता है, जला के राख कर देता है। और यही चीज यहां पे हुई। It's good to be amongst big people, it's good, जैसों के साथ रहोगे वैसा सोचोगे, but it's equally important, it's equally important to analyse कि ये गर्मी कितनी अच्छी है, क्योंकि अगर ये गर्मी बढ़ गई तो फिर ये आपको जला के राख कर देगी। So my dear friends, ladies and boys, girls and ladies and gentleman, girls and boys, मुझे लगता है कि आपको आज का ये सेशन पसंद आया होगा। बहुत ही मैंने अपने तरफ से सारे फैक्ट्स आपके सामने रखे हैं, मैंने बहुत रिसर्च किया इस सेशन के लिए, बहुत मेहनत की है इस सेशन के लिए। मैं फिर से कहना चाहता हूँ, अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में, लाइव चैट में नहीं, कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस पूरे स्टोरी का आपको सबसे अच्छा पार्ट कौन सा लगा, आपका क्या ओपिनियन है। मैंने आपके सामने फैक्ट्स रखा है, आपका क्या ओपिनियन है, ये क्या स्टोरी हो सकती थी और ये किस तरीके से हो सकती थी, मैं ये जानने के लिए उत्सुक रहूंगा। प्लीज शेयर your opinion, अपनी ओपिनियन जरूर बताइएगा इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। और जब आप कमेंट करेंगे तो कमेंट के एंड में अपना नाम और अपने शहर का नाम लिखना ना भूलिएगा। दोस्तों मैं खुद पर्सनली ये कमेंट्स पढ़ता हूं। I would love to hear the opinion of the young India. आप लोग यंग इंडिया हो, आप लोग सिर्फ हिस्ट्री मत पढ़ के रह जाना, क्योंकि हो सकता है कुछ साल बाद शायद मिस्टर vijay mallya एक हिस्ट्री बन जाए और फिर हम लोग उनको सिर्फ हिस्ट्री की बुक्स में पढ़े। पर मैं चाहता हूं कि जो हमारे सामने है, जो हमारे सामने जिंदा है, उसको हम लाइव विटनेस कर रहे हैं और इससे बढ़िया लर्निंग लेसन कुछ नहीं हो सकता। क्योंकि मैं हमेशा कहता हूं कि नॉलेज सिर्फ किताबों तक रेस्ट्रिक्टेड नहीं होना चाहिए। So I will be waiting to see your comments, I will be waiting your feedback on this session. आपको कैसा लगा सेशन? अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी तरीके के कुछ और सेशंस बनाऊं तो बिल्कुल मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैं फिर से कह रहा हूं, भर दो बच्चों कमेंट सेक्शन को, भर दो, सच बता रहा हूं, फ्लड कर दो कमेंट सेक्शन को और मुझे बताओ, क्योंकि ऐसे बहुत सारे केसेस है जिसके बारे में आपको भी पता नहीं है और शायद आप जानना चाहते हो, चाहे वो सत्यम स्कैंडल हो, चाहे वो जेट एयरवेज का हो कि जेट एयरवेज अब क्यों नहीं फ्लाई कर रहा है, और भी बहुत सारे केसेस आप जानना चाहोगे तो मैं बहुत खुश रहूंगा आपके साथ ये सारे केसेस शेयर करने मिले। और जाने से पहले इतना ही कहना चाहूंगा दोस्तों, पढ़ते रहो, सीखते रहो, आगे बढ़ते रहो।
क्योंकि पढ़ना बंद तो सीखना बंद, और सीखना बंद तो आगे बढ़ना बंद। फिर से मुलाकात होगी आपसे कल, तब तक गुड नाइट, शब्बा खैर।